सवाल ले लेता हूँ, हाथ खड़ा करिए अपना सवाल लीजिए। जी मैडम आप बोलिए, क्या अपनी राय रख।
पहली बात तो देश की जनता बेवकूफ नहीं है, ठीक है। दूसरी बात, देश की जनता का
तालियाँ भाई, देश की जनता बेवकूफ नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल
नागरिक होने के नाते मैं ये तो समझ रही हूँ कि ये भाजपा बनाम बाकी पार्टीज नहीं है, ये मोदी बनाम बाकी पार्टीज है। क्यों है आप लोगों को मोदी का इतना खौफ कि आप सब लोग एकजुट होकर उनको हराना चाहते हैं?
हमको अपने प्रधानमंत्री से अगर शिकायत है तो वो हमें करनी चाहिए। बात जो सिर्फ सत्ता के स्वार्थ की अभी की थी उस पर मैं छोटा सा प्रकाश डाल दूँ। जहाँ जहाँ भी नरेंद्र मोदी जी जाते थे, जम्मू कश्मीर जाते थे, बोले बाप बेटी की सरकार है, इसने भ्रष्टाचार किया है, ये देश विरोधी है। जब सत्ता का समय आता है तो उसी के साथ तीन सालों तक सत्ता पीडीपी के साथ बनाते हैं। जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठ कर कहते, सुनिए ना अमीश जी, अमीश जी,
ठीक है, ठीक है, अगला सवाल, अगला सवाल, लंबा नहीं, लंबा नहीं, छोटा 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 छोटा, जी जी जी
सर, मेरा सवाल सुधांशु जी से है कि BJP पर विपक्षी दल आरोप लगाते हैं कि वो धर्म की राजनीति करते हैं, तो क्या BJP को अब धर्म की राजनीति का ट्रैक बदल के अब धर्म की राजनीति छोड़ देनी चाहिए?
जी, आप पे आरोप लगता है ये तो क्या आप
स्टॉक मार्केट में सरस्वती को ले जाने वाले लक्ष्मी को ले आते हैं, लक्ष्मी को ले जाने वाले सरस्वती ले आते हैं। आपको सरस्वती चाहिए तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
सांप्रदायिक है और आज से नहीं आदिकाल से लगा आ रहा है ये आरोप, तो जवाब दीजिए इस बात।
हाँ, बिल्कुल सही बात है। देश का प्रधानमंत्री ये कहे कि Muslim should have first right over the national resources of India, ये सेकुलरिज्म है। और विरोध करिए तो सांप्रदायिकता है। एक पार्टी है जिसका नाम है मजलिस इत्तेहादुल मुसलमीन, मुसलमानों की एकता के लिए समर्पित पार्टी, वो सेकुलरिज्म का प्रतीक है। और यदि विरोध करे, अब मैं एक, एक बात सिर्फ कह देना चाहता हूं, ये बात मैं कई बार कह चुका हूं, 2014 से पहले भारत आंशिक मुस्लिम राष्ट्र था। चूँकि भारत के संविधान में शरिया के प्रावधानों को संवैधानिक मान्यता प्राप्त थी और यदि शरिया का प्रावधान सर्वोच्च न्यायालय के खिलाफ आए, सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय को कुचलकर शरिया को सर्वोच्च न्यायालय से ऊपर रखा गया। मैं चुनौती से पूछता हूं, दुनिया किसी सेकुलर देश में ऐसा हुआ हो तो बताइए, सिर्फ मुस्लिम देशों में एक होता था। इसलिए हम देश को ट्रू सेकुलर देश बना रहे हैं और ये लोग उसको आंशिक मुस्लिम रखना चाहते हैं।
जी जी, सवाल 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 सवाल।
देखिए अमीश जी,
सुधांशु जी, ये बताइए, आपकी पार्टी एक भी मुसलमान को टिकट क्यों नहीं देती, चाहे प्रदेश के अंदर हो गई चाहे केंद्र के अंदर हो गई।
नहीं ये गलत बात है, नहीं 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 नहीं, आपका तर्क गलत,
आज केंद्र के अंदर अगर आप सेकुलरिज्म को अगर बातें कहते हैं, बुरी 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 भली बातें कहते हैं आप सेकुलरिज्म को, आज हिंदुस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर जिसके ऊपर ओथ ली जाती है वो भी सेकुलर है, तो आप उसको मानते हैं या नहीं मानते हैं?
नहीं सवाल उनसे एक
बहुत बहुत
नहीं सुधांशु जी सवाल एक नहीं,
अमी अमीश जी एक मिनट,
वाजिब सवाल किया,
ये वाजे सवाल है, वाजे सवाल है, महत्वपूर्ण सवाल है।
अमीश जी उनसे पूछिएगा एक साथ।
बहुत वाजिब सवाल किया है। अब मैं बताना चाहता हूं, माइनॉरिटी कमीशन का चेयरमैन किसी गैर मुस्लिम को बनाया कभी कांग्रेस ने? हमने बनाया सरदार त्रिलोचन सिंह जी को। मैं पूछना चाहता हूं, कांग्रेस के जमाने में कोई बुद्धिस्ट मंत्री था, कोई पारसी मंत्री था, कोई आ, किसी जोरोस्ट्रियन को कुछ बनाया, किसी जैन को बनाया? किसी को नहीं बनाया। सुनिए, अगर वोट देने की स्थिति हो तो हम बताना चाहते हैं कॉमन सिविल कोड एक ही राज्य में है, वो है गोवा, जो हाईली क्रिश्चियन डोमिनेटेड है, किसी को कोई समस्या नहीं।
अमीश जी
40 में 18 क्रिश्चियन को टिकट दिए।
अमीश जी
मैं जवाब दे रहा हूं, 40 में 18 क्रिश्चियन को, एक मिनट, 40 में 18 क्रिश्चियन को, एक मिनट अब अरे भाई भाई एक,
नहीं, क्यों क्रिश्चियन को क्यों नहीं हम माइनॉरिटी गिनेंगे? आपके लिए माइनॉरिटी सिर्फ एक ही है, क्योंकि देश के युवा है, इस देश की धारा बदल रही है और इस देश की धारा को अगर आपको नब्ज को पहचानना है तो पहचानने का सबसे बड़ा जरिया होता है इस देश का बॉक्स ऑफिस, इस देश का बॉलीवुड।
जी अमीश जी अमीश जी अमीश जी।
आप देखिए बीते दिनों जितने फिल्में आई वो पिट गई, वो फ्लॉप हो गई, क्योंकि इस लड़की ने सही कहा, आमिर खान का दौर अब चला गया है इस देश के अंदर। अब इस देश के अंदर एक ऐसा दौर है जिस दौर के अंदर आपको जो कहना है वो स्पष्ट रूप से कहना है, इसमें दो मुंही बात आप नहीं कर सकते। कांग्रेस की समस्या यह है कि कांग्रेस यह नहीं तय कर पा रही कि उसका अध्यक्ष कौन होगा, उसका, उसका चेहरा कौन होगा। कांग्रेस की प्रॉब्लम यह है। अब अभय दुबे मैं आपको बताता हूं, आप खुद से मत बोलिए, सवाल सुनिए, सवाल का जवाब दीजिए ना, सवाल सुनिए जवाब दीजिए इत्मीनान से।
नहीं मुझे जब
40 सेकंड में आपको इत्मीनान से देता हूं। मेरा, मेरा, मेरा सवाल बड़ा महत्वपूर्ण है आपसे। आपके सर बहुत बड़े नेता गुलाम नबी आजाद ने पार्टी छोड़ी, उन्होंने बोला कि आपकी पार्टी में चपड़ासी फैसले लेते हैं, ओएसडी फैसले लेते हैं, सिक्योरिटी गार्ड फैसले लेते हैं, आपको भारत जोड़ो यात्रा तो छोड़िए, आपको कांग्रेस जोड़ो यात्रा करनी चाहिए। कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक आपके नेता से नेता छूटते जा रहे हैं, क्यों? मनीष तिवारी कहते हैं कि अगर इलेक्शन प्रोसेस ठीक नहीं होगा तो कैसे तय होगा, बताइए।
बयालीस साल तक उन्होंने सत्ता के साथ रहे। जब भारत कांग्रेस पार्टी प्रतिकूल परिस्थिति में है, जब सड़कों पर संघर्ष का समय था, तब उन्होंने कहा, क्योंकि जन फरवरी 2021 के बाद उनके राज्यसभा की सदस्यता हमने बरकरार नहीं रखी, तो वो कांग्रेस के खिलाफ बात करने लगे।
भारत जोड़ो यात्रा पे किसका सवाल है? जी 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 जी, जो गुलाम नबी आजाद ने कहा, जी
देखिए, गुलाम नबी आज़ाद जी ने कहा कि भारत जोड़ो यात्रा की बजाय कांग्रेस जोड़ो यात्रा करनी चाहिए। वो बहुत सीनियर नेता है, बहुत बड़े नेता हैं, उन्होंने कोई बात कही है तो सोच समझ कर कही है। उनको लगा होगा कि कांग्रेस पार्टी में आज चौकी वे अपना क्या नाम है बॉडीगार्ड और पीए और जो उनके चौकीदार हैं वो फैसले लेते हैं, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं कोई ना कोई गड़बड़ है।
जी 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 जी,
अभय दुबे जी, आप अपनी पार्टी को दुरुस्त करिए, तब जा करके आप जनता को दुरुस्त जाओ।
यह बहुत बढ़िया बात है, आप अपनी पार्टी को दुरुस्त करिए।
उनकी उनकी चिट्ठी,
क्या आप अपनी पार्टी को दुरुस्त के एक एक होती है कि हम बीमारी को समझे ना, हम बोले बीमारी है ही नहीं,
अच्छा सुनिए, एक लाइन में अभी और अपनी पार्टी में एक लाइन में ऐड कर दूं अजय जी।
उनकी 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 चिट्ठी इतनी घातक नहीं जितनी आडवाणी जी ने लिखी थी।
अरे आघात तक, अरे सुनिए तो,
आडवाणी जी ने कहा था कि अपना निजी हित साधने के लिए कुछ लोग पार्टी में आ गए नरेंद्र मोदी जी के लिए, तो कम से कम हमारे यहाँ सारे लोग निर्णय
मतलब जी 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 दीपक झा भी कुछ
चलिए अब एक
लेते हैं,
कहना चाहते हैं?
लाइन बोल दूं,
खुद धन्ना सेठ हमारे
जी जी सुधांशु जी, सुधांशु
एक मिनट जरा इनको
निर्णय नहीं लेते।
जी, then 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 Jha साहब,
आईना दिखा दूं। देखिए, गुलाम नबी आजाद साहब तो पार्टी छोड़ के चले गए। अब मैं दो ऐसे नेताओं को बताता हूं जो पार्टी में हैं। ए के एंटोनी साहब, 2014 की पराजय के बाद उन्होंने रिपोर्ट बनाई, कांग्रेस की हार के कारणों में लिखा कि कांग्रेस एक समुदाय यानी मुस्लिमों के साथ ज्यादा आइडेंटिफाई हो गई, यह हार का कारण था, ये ए के एंटोनी ने कहा। और अभी आपके नेता प्रमोद कृष्णम ने यह कहा कि कांग्रेस में कुछ ऐसे लोग हैं जिनको हिंदू नाम से नफरत है, करिए कार्रवाई।
यस
बिल्कुल नहीं।
बोलिए, आईना तो आपकी पार्टी के अंदर का दिखाया।
नहीं बोला आचार्य प्रमोद कृष्णम ने बोला इस बात को।
देखिए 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 अमित।
संजय निरुपम संजय निरुपम क्या कह रहे हैं? और और आचार्य प्रमोद कृष्णम ने यह भी बोला कि अगर ऐसे ही हालात रहे जैसा विपक्ष के हालात है वैसे
अच्छा एक लाइन और बोलूं,
अच्छा यू
मोदी मोदी है तभी मुमकिन हो रहा है।
मैं देश, मैं तो देश के युवाओं से जानना चाहता हूं,
जो इन्होंने कहा,
नहीं क्या युवाओं से जानेंगे आप?
बताइए क्या कांग्रेस पार्टी सत्ता की, क्या कांग्रेस पार्टी सत्ता की भूख मिटाने के लिए सिर्फ उस जो बबूल भारतीय जनता पार्टी जड़तावाद का बोना चाहती उसके साथ जाना चाहिए, या जो बहुलतावाद का गुलदस्ता हमने लगाया हिंदुस्तान में उसके साथ
ये वोट ही नहीं डाल रहे आपको। जी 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 भारत जोड़ो यात्रा पर। जी जी जी।
अरे तो
जाना चाहिए?
भारत जोड़ो यात्रा का नहीं, एक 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 पार्टी, एक पॉलिटिकल पार्टी पूरी संरचना होती है।
एंटोनी साहब ने बहुलतावाद कहा है कि जड़तावाद कहा, खुद उत्तर दीजिए ना।
उस पार्टी का अध्यक्ष जो होता है वो उसका मस्तिष्क होता है। जिस पार्टी का मस्तिष्क राहुल गांधी हो वो चलेगी कैसे? एक चीज बताइए।
बयासी उन्नीस सौ
गुलाम नबी आजाद उस पार्टी के हाथ पैर हिस्सा हैं, उनको पता है जब ऊपर वाला डिसीजन ही ऐसा लेगा तो क्या होगा इसमें।
अब देखिए दीपक दीपक झा इस पर कुछ कहना चाहते हैं। दीपक झा ये गुलाम नबी आजाद की चिट्ठी पर आपका क्या पॉइंट है?
देखिए, गुलाम नबी छोड़ने के लिए कुछ ना कुछ बहाना तो चाहिए ना, बिना ब्लेम किए हुए तो छोड़ नहीं सकते। तो सिंपल सी बात है कि एक कोई भी किसी को भी छोड़ता है, दोस्ती टूटती है तो आदमी ब्लेम करते हैं, ब्लेम गेम है, ये बस सिंपल सी बात।
ब्लेम गेम है। आप कह रहे हैं कांग्रेस में सब कुछ ठीक चल रहा है तो अध्यक्ष क्यों नहीं बन पा रहा?
बिल्कुल सब कुछ ठीक चल रहा है, लेकिन बन जाएंगे। अभी 19 तारीख का डेट दिया है ना भैया, डेट दे दिए, डेट
अरे अमीश जी, जिस,
जी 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 जी
दे दिया।
जिस, जिस पद को पाने के लिए प्रधानमंत्री जी एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं वो त्याग दिया हमने।
जी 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 अब मैं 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 एक सेकंड, आप अब आपको मौका दिया, सवाल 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 जी जी
राहुल गांधी जी ने नैतिकता के नाते इस्तीफा दिया।
एक्चुअली मेरा सवाल नहीं है, बट मैं इनसे एक बात कहना चाहती हूँ जो कांग्रेस के हैं, मतलब जब से मैं, हाँ अभय दुबे जी, जब से मैं यहाँ पे बैठी हूँ, इनको पूछा चेहरा कौन होगा आपका, ये मोदी की, की हमें शिकायत है कि मोदी जी सोते क्यों हैं, खाते क्यों हैं, मतलब सिर्फ इनका एजेंडा ये है कि मोदी जी ये करते क्यों हैं, ये नहीं बता रहे कि चेहरा कौन है या ये क्या इनका क्या एजेंडा होगा, कौन इनके सामने आएगा मोदी जी के, वो कोई क्वेश्चन ये मुद्दा बता ही नहीं रहे कि
अभय दुबे जी। वो
जिस दिन
2024 का मोत है।
बेसिकली आप मोदी आप मोदी के इर्द गिर्द उनकी निंदा निंदा चुगली निंदा में ही लगे रहते हैं, इसके अलावा कोई कहानी नहीं है।
जि, जिस दिन सुनिए अमीश जी, जिस दिन हमारी
आगे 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 एक और सवाल। जी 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 अब एक सवाल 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 पॉइंट सुनिए, पॉइंट सुनिए।
कांग्रेस के जो भी नेता हैं और जो उसके जो भी कार्यकर्ता हैं वो सब राहुल गांधी को पीएम बनाना चाहते हैं, पर क्या राहुल गांधी खुद पीएम बनना चाहते हैं?
मैं दोनों का, जिस दिन, जिस दिन हमारी,
ये अच्छा सवाल है। जो अध्यक्ष नहीं बनना चाहता वो पीएम बनना चाहता है क्या?
जिस, जिस दिन हमारी अमीश जी,
एनालिस्ट भी ताली मार रहे हैं अधिकतर। देखिए दीपक झा भी चुपचाप ताली मार रहे हैं, हंस भी रहे हैं, हंस भी रहे हैं, मजबूरी में समझ रहा हूं।
अमीश जी, अमीश जी, अमीश जी, जिस दिन हमारी ये बिटिया राजनीतिक दलों की नीतियों का प्रश्न करने लगेगी ना, उस दिन इनके भविष्य का भी उद्भव हो जाएगा। और दूसरी बिटिया ने सुन तो मेरी वो उसका मैं अपना दृष्टिकोण बता रहा हूं, आगे जाकर इस बात का आभास होगा।
मतलब आप कह रहे हैं इनमें ये सही सवाल नहीं पूछ रहे।
नीतियों, नीतियों पर पूछें। राहुल गांधी के बारे में बता देता हूं, जो व्यक्तिगत क्षमता में मैं जानता हूं, राहुल गांधी जी सामूहिक ने व्यक्तिवादी नेतृत्व के वो बहुत खिलाफ हैं। वो कहते हैं कि नेतृत्व सामूहिक होना चाहिए, जब भी एक व्यक्ति के हाथ में नेतृत्व होगा वो निरंकुश होगा। इसीलिए हमारा प्रजातंत्र ये निर्धारित किया गया है। और जब बिटिया तुम नीतियों का प्रश्न करोगी भारतीय जनता पार्टी या कांग्रेस से, तब तुम इस चेहरे को भूल जाना और पूछना कि जो युवाओं के लिए नीति निर्धारित की थी प्रधानमंत्री जी, उस पर आप कितना खरा उतरे। क्या प्रधानमंत्री जी आपने वादा नहीं किया था कि मोदी जी आने वाले, महंगाई घटाने वाले? क्या हुआ प्रधानमंत्री जी बताइए।
एक सेकंड एक सेकंड, बिल्कुल पढ़िए, रुकिए यहीं पर, क्योंकि आपने बोला राहुल जब कैबिनेट का फैसला फाड़ा था, जब ऑर्डिनेंस फाड़ा था, तो निरंकुश थे या अंकुश थे?
देखिए,
कैबिनेट का फैसला फाड़ा था राहुल गांधी ने, वो कैबिनेट जिसमें प्रधानमंत्री, देश के कैबिनेट मिनिस्टर बैठते हैं, और राहुल गांधी क्या थे? मात्र सांसद जो सुधांशु त्रिवेदी है। क्या सुधांशु त्रिवेदी की हिम्मत है वो कैबिनेट का डिसीजन फाड़ सके?
ये ये आदत, ये एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड।
मैं पूछता हूं, एक सेकंड, एक ना ना फाड़ा था, क्या हिम्मत है आप में आपने कैबिनेट का डिसीजन फाड़ने की?
नहीं नहीं नहीं, अरे वो वो तो देखिए इतनी सामूहिकता में विश्वास करते हैं कि साढ़े तीन साल हो गए अभी समूह में अध्यक्ष ढूंढा ही जा रहा है। इतनी सामूहिकता है जिसका कोई कल्पना नहीं की जा सकती है।
जी जी, आप विधायक, जी जी जी,
और जो किया था, मैं एक बात कहना चाहूं, देखिए डॉक्टर मनमोहन सिंह जी को एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर कहा गया, मगर मैं ये कहना चाहूंगा उनके साथ जो ये हरकत की वो पूरी डेमोक्रेसी के लिए बहुत डेट्रीमेंटल थी, जो राहुल गांधी जी ने, जबकि वो एक फोन छोड़िए, वो एक इशारा कर देते मनमोहन सिंह जी को तो वो कैबिनेट और विड्रॉ हो जाता।
नहीं, अमीश
इसका मतलब आपका उद्देश्य सिर्फ अपमान करना था उस समय के
अमीश जी
एक संजीव संजीव झा, प्रधानमंत्री ने बोला कि भ्रष्टाचार, जिनके खिलाफ भ्रष्टाचारी कार्रवाई हो रही है वो सब एक हो रहे हैं,
प्रधानमंत्री का और कुछ नहीं।
ये
आपके खिलाफ भी भ्रष्टाचार पे कार्रवाई हो रही है, यानी आपकी पार्टी के खिलाफ हो रही है?
ये प्रधानमंत्री कह रहे हैं, मैं यही तो कह रहा हूं, ये प्रधानमंत्री कह रहे हैं। जब प्रधानमंत्री जी की दोस्तबात की बातें करने लूंगा, जब उनके दोस्तबात की बातें करने लूंगा, उनके ससुराल की बातें करने लूंगा तो पूरा शो निकल जाएगा।
शराब घोटाले की बात कर रहे
लेकिन इन, इन्होंने कहा कि ये बी टीम है, ये दोनों कहते हैं, दोनों, दोनों को ये कहते हैं कि BJP की बी टीम है, BJP कहते हैं ये कांग्रेस की बी टीम है। अब जब पंजाब, हाँ, मैं, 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 मैं वही बात कर रहा हूं।
हैं, है किसकी असल में बता दीजिए, खुलासा कर दीजिए।
और एक बात और उन्होंने कहा कि पंजाब जब गए तो विश्वास जी ने कहा कि ये खालिस्तानी है। तब मैंने दोनों से पूछा बताइए भाई ये टीम कौन है फिर इस खालिस्तानी का? लेकिन पंजाब की जनता ने मुंहतोड़ जवाब दिया, आज तक के इतिहास में ऐसा मैंडेट किसी को नहीं जो पंजाब में मिला।
अच्छा ठीक है, एक एक एक, एक सवाल जी
अब मैं जवाब दे दूं।
अमीश जी अमीश जी अमीश जी अमीश
जी सुधांशु जी, सुधांशु जी, सुधांशु जी, सुधांशु जी,
देखिए, अरे अब
जी अमीश जी, मैं मैं नहीं,
सुधांशु जी बोलिए, जवाब दीजिए
देखिए इन्होंने पहली बात कही,
मुझे मुझे राहुल गांधी जी का जवाब दे।
सुधांशु जी, सुधांशु,
देखिए
एक दस सेकंड पहले, एक सुधांशु जी ने पूछा था, नहीं नहीं,
अरे राहुल गांधी जी को आगे याद करेंगे, पहले
देखिए इन्होंने
सुनिए अमीश
सुधांशु जी,
बात कही
जी
सुधांशु जी, सुधांशु
महंगाई की मार की
अमीश जी,
जी बोलिए बोलिए बोलिए।
बात, तो मैं ईमानदारी से बताना चाहता हूं, सिर्फ भारत के इतिहास में दो ही इलेक्शन ऐसे हुए 2019 और 2004 जिसमें महंगाई मुद्दा नहीं था, क्योंकि महंगाई की जो रेट थी वो विकास दर से बहुत कम थी, आधी थी।
नहीं, नहीं, आपने सब पोलराइज
नहीं है
मगर इन्होंने 2014
कर दिया, गलत
नहीं ये तो पूछ लो।
की एक बात कही तो हमें तो याद आ गया, अरे 2013-14 बहुत अच्छा याद दिला दिए।
बात।
एक टोपी लगाते थे, मुझे चाहिए जन लोकपाल, मुझे चाहिए right to reject, right to recall, अब टोपी पहना दी जनता को और टोपी गायब। अब ये बताइए, तो आंदोलन से निकले नेता हैं, सारी संसद चोर है, कसम खाता हूं कभी राजनीति में नहीं आऊंगा, कभी कांग्रेस पार्टी से समर्थन नहीं लूंगा, कभी बंगला नहीं लूंगा, कभी गाड़ी नहीं लूंगा। और तो और ये कहते केस विड्रॉ हुए। ये भारत के इतिहास की सबसे कम आयु की नई नवेली अजब अलबेली पार्टी है, जिसके की अध्यक्ष चार चार नेताओं के खिलाफ मिथ्या आरोप लगाने के लिए कोर्ट में माफी मांग चुके। अरुण जेटली जी के खिलाफ, नितिन गडकरी जी के खिलाफ, कपिल सिब्बल जी के खिलाफ और शायद मनीष तिवारी जी के खिलाफ।
अरविंद केजरीवाल नरेंद्र मोदी जी का छोटा भाई है, वो झूठ बोलने में एक बराबर है। नरेंद्र मोदी जी उनसे सीख मतलब सीखे हुए हैं।
मतलब जो जीत रहा है वो गलती है, जो हार रहा है वो सही है आपकी नजर में।
देखिए, जीत रहा है और हार रहा की बात नहीं, झूठ कितना बोल रहे हैं जनता के बीच में।
ठीक है, अरविंद केजरीवाल पर, अरविंद केजरीवाल पर अभय दुबे, अभय दुबे मैं आपके पास आता हूं, ये जहां जा रहे हैं ये आपकी विकेट गिरा रहे हैं।
अब अमीश जी,
दिल्ली आए, आप साफ हो गए, पंजाब गए, आप साफ हो गए। क्या आपको लगता नहीं है कि अब ये जिस तरह से अपने आप को पिच कर रहे हैं ये आपके लिए चिंता की बात है, या फिर या फिर 2024 में आप अरविंद केजरीवाल के पीछे खड़े होने को तैयार हैं जैसे आप दिल्ली में खड़े हुए थे 2013 के अंदर?
समूचे देश की जनता के पीछे खड़े होने को हम तैयार हैं।
अरविंद केजरीवाल का सवाल पूछा मैंने,
एक जो ये सुन लीजिए ना, एक गंभीर आरोप आपने लगाया राहुल गांधी जी पर, उसका जवाब देना बहुत जरूरी है। देश के युवाओं को जानना चाहिए उन्होंने किससे यह आचरण लिया? महात्मा गांधी से। महात्मा गांधी ने कहा था कि जो कानून तुम्हारे, अब आप मेरे को बोलने ही नहीं देंगे तो आप बोलिए, आप बोल
कौन सा आचरण, क्या सवाल था? नहीं, कौन सा आरोप लगाया,
कौन सा आरोप, किस आरोप की बात कर रहे हैं?
दीजिए।
किस आरोप की बात कर रहे हैं आप,
अध्यादेश फाड़ने की जो बात आपने कही ना
अच्छा अच्छा अच्छा,
क्या कह रहे हैं आप?
राहुल गांधी पर, सुनिए,
ठीक,
वो महात्मा गांधी से सीखा था उन्होंने।
ये गंभीर आचरण था, बताइए, खैर जवाब दीजिए,
हाँ
मोहन जी को अंग्रेज
आप आप
जवाब दीजिए।
बता दिए इस हिसाब से, ये कांग्रेस की सरकार को अंग्रेज बता दिए, कह रहे उनका अध्यादेश फाड़ के उन्होंने गांधी जी को।
सुन तो लीजिए, सुन लीजिए,
आपने क्या बोल दिया ये?
नहीं चलिए जवाब देने दीजिए, जवाब देने दीजिए, अभी गंभीरता और परिलक्षित हो जाएगी।
आपने बोल दिया डॉक्टर मनमोहन सिंह की सरकार अंग्रेजों की सरकार थी क्या?
आप आप जितना चाहे
नहीं नहीं, अब बोलने
नहीं ना, मैं तो बोलने
राहुल गांधी को
बोलने दीजिए इनको।
का मौका दे ना ना, मैं क्यों डिफेम कर रहा हूं, मैं तो सवाल पूछ रहा हूं।
जितना चाहे डिफेम करिए, आपको आजादी है, वो न्याय की लड़ाई लड़ रहा है, लोगों को जानना चाहिए। महात्मा गांधी ने कहा कि जो कानून तुम्हारे अधिकारों की रक्षा नहीं कर सकता, तुम्हारा नैतिक दायित्व है कि उसे फाड़ कर फेंक दो। वो राहुल गांधी ने किया। क्या अध्यादेश था वो?
मतलब मनमोहन सिंह की सरकार अंग्रेजों की सरकार की तरह थी, मतलब मनमोहन सिंह की सरकार अंग्रेज की सरकार की तरह थी।
क्या हाँ था मनमोहन सिंह की सरकार का अध्यादेश था। 2001 में यह भी लेकर आए थे वही कानून, मेरे पास प्रमाण है उसके, लेकिन राहुल गांधी जी ने फाड़ कर वो अध्यादेश फेंका कि सजा याफ्ता आदमी को चुनाव की राजनीति में रहने का अधिकार नहीं, वो कानून फाड़ा।
आप गठबंधन कर रही है उसी के साथ बाद में,
सुन लीजिए अब एक बात, दूसरी बात, बड़ी बड़ी ईमानदारी की बात कर रहे हैं, और भारतीय जनता पार्टी के दो भाई, बेरोजगारी और महँगाई, और दो घर जमाई।
मतलब एक एक अबे दुबे, अबे दुबे मुझे आपके पास आना पड़ेगा। आप कह रहे हैं, एक सेकंड, दोबारा बोलिए, दोबारा बोलिए इस बात को।
भारत
आपने बोला कि ये जो अध्यादेश राहुल गांधी जी ने फाड़ा था ये उन्होंने महात्मा गांधी से सीखा है, यही कहा ना आपने?
महात्मा बिल्कुल बिल्कुल, देखिए आप चाहे जितनी हँसी उड़ा लीजिए, भारतीय जनता पार्टी तो कुछ धन्ना सेठों के लिए, सुनिए ना मेरी बात, नहीं नहीं अमीश जी,
सवाल पूछ रहा हूं मैं सर, सर छोड़िए धन्ना सेठों को, सारी भारतीय जनता पार्टी को, महात्मा गांधी ने सिखाया राहुल जी को।
महात्मा गांधी ने कब अध्यादेश फाड़ा था?
महात्मा गांधी ने, आप जाइएगा अगर वे भी साबरमती जाएँगे ना, जिसको नरेंद्र मोदी जी छद्म रूप से करोड़ों रुपए लगाकर ऐश्वर्य का आडंबर दे रहे हैं, जाइए वहाँ पर एक तख्ती लगी हुई है, जब द्वार पर जाएँगे तो वहाँ लिखा हुआ है कि जो कानून तुम्हारे अधिकारों की रक्षा नहीं कर सकता उसको फाड़।
मोदी जी को छोड़िए, राहुल गांधी जी और महात्मा गांधी की बात करिए सर। पर महात्मा गांधी जी ने सिखाया राहुल जी को अध्यादेश फाड़ने के लिए।
अब सुनिए दूसरी बड़ी बात, क्या छुपाया जा रहा है जानते हैं आप लोगों से?
सर महात्मा गांधी जी ने सिखाया, मैं मौका दे रहा हूं आपको सर, आप ही की बात सुन रहा हूं।
मुझे बोलने का अधिकार देंगे कितनी बार? हाँ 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 amish devgan जी। अब दूसरी बात, अब सुनिए, नहीं नहीं एक मिनट, मेरी बात पूरी कर लेने दीजिए।
ठीक है, अच्छा, अब अब इसी पे सवाल है, अब इसी पे सवाल है, सवाल अरे ऐसे
देखिए क्या छुपाया जा रहा है जानते हैं आप? इन्होंने बड़ी बात की ईडी सीबीआई की, क्या हुआ जानते हैं? विजय माल्या का लुकआउट नोटिस जारी किया गया सीबीआई द्वारा, लुकआउट नोटिस को रिवोक किया, उस 36 सूटकेस लेकर हिंदुस्तान से भगाया नरेंद्र मोदी जी ने उसको।
जी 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 ठीक है, ठीक है, ठीक है, सुधांशु त्रिवेदी, ठीक है, सुधांशु त्रिवेदी, अब ये तो बड़ा खुलासा इन्होंने कर दिया कि महात्मा गांधी ने सिखाया है कि अध्यादेश फाड़ना।
आ देखिए कई बार क्या होता है कि कहां महात्मा गांधी और कहां ये, कहां वो थे, कहां ये हैं। अब जब ये गांधी जी से इस प्रकार की प्रेरणा लेना शुरू करते हैं, भाई कोई बताए कभी गांधी जी ने कोई अध्यादेश फाड़ा? और चलिए अगर हम मान भी लें, वो तो अंग्रेजों की सरकार के खिलाफ लड़ रहे थे, ये तो आपकी सरकार थी जिसके बारे में कहा जाता था, मैं किसी के प्रति अवमानना नहीं करना चाहता, जो रोबोट के हिसाब से चलने वाली सरकार थी, आपकी माता जी के आदेश पे चलने वाली सरकार थी, और ये सरकार कैसी थी?
अरे 1900 amish devgan जी, अब आप ये गलत मत कीजिए। आपने ज्यादातर समय सुधांशु त्रिवेदी जी को दिया है, पूरी बात नहीं करने थी।
हाँ तो सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा प्रश्न भी हम ही से हैं।
अगर मैं हिंदुस्तान के संसाधनों की लूट की बात करता हूं तो amish devgan जी तुरंत सुधांशु त्रिवेदी जी के पास चले जाते हैं।
अच्छा
अरे
बताइए ना, पांच लाख पैंतीस हजार करोड़ रुपए के भागे, बताइए इंसॉल्वेंसी बैंकरप्सी कोर्ट में क्या हो रहा है हिंदुस्तान को बताइए।
चलिए चलिए ठीक है, विजय माल्या ने, चलिए मैं जवाब
95% का हेयर कट, ये हर्ष गोयनका बड़े उद्योगपति ने अभी ट्वीट किया मोदी जी को, मोदी जी आप 95% का हेयर कट दे रहे हैं बड़े बड़े व्यापारियों को, 4000 करोड़ रुपए का लोन 300 करोड़ रुपए में सेटल
अब ठीक है, आपने बोल लिया, आपने बोल लिया। देखिए अबे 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 दुबे, अबे दुबे, ये विक्टिम कार्ड खेलना बंद करिए। आपके आपकी राय में तो हर, आप ये विक्टिम कार्ड खेलना बंद खेलिए, विक्टिम कार्ड मत खेलिए। ठीक है, अपनी बात को रखिए। ऑडियो
देखिए
किया
नहीं जा रहा, अब ऑडियो
विजय
जा रहा है,
नहीं जा रहा,
माल्या ने,
10 करोड़ रुपए का लोन एक
ऑडियो नहीं जा रहा।
विजय माल्या ने किस प्रधानमंत्री को धन्यवाद का पत्र लिखा कि मेरा लोन खत्म हो गया था, इसके बावजूद आपके द्वारा लिखे गए लेटर के द्वारा मुझे एसबीआई से
एक करोड़ में सेटल किया जा रहा है।
जी जी जी, समय समय समाप्त हो रहा है, समय समाप्त हो रहा है इस चर्चा के लिए।
एक्स्ट्रा लोन मिल गया, धन्यवाद का पत्र रिकॉर्ड में है। और एक केस बताइए विजय माल्या के खिलाफ जो।
आप तमाम लोगों का शुक्रिया अपनी बात को रखने के लिए, इस व्यू को रखने के लिए। लेकिन 24 के चुनाव में मोदी के सामने चेहरा कौन होगा, इसमें एक बड़ा कंफ्यूजन है और बड़ा कॉम्प्लिकेशन भी है। लेकिन कन्विक्शन यह है कि नरेंद्र मोदी को जरूर हराना है 2024 के अंदर। लेकिन कॉम्प्लिकेशन के साथ आगे आगे देखिए होता है क्या। लेकिन फिलहाल इस खास प्रोग्राम में इतना ही। उम्मीद है आपको यह हमारा नया संस्करण जरूर पसंद आया होगा। नमस्कार।